छोटे से दिखने वाले मच्छर दुनिया के जानलेवा जीओं में से एक हैं एक छोटा सा मच्छर प्रतिवर्स हजारों लोगों की मौत का कारण बनता है दिन के समय जब आप अपने जिंदगी में बिजी होते हैं तो पानी में पनपने वाला ये खतरनाग जीओं ताक लगाए बैठा रहता है कि उसका शिकार कब अपने बिस्तर पर आराम करने आएगा और आपके गहरी नीद में जाते ही वो आप पर हमला कर देते हैं इस छोटे जीओ का किवल एक ही मकसद होता है आपके सरीर में बह रहे लाल पदार्थ का पान करना लेकिन कोई भी अकेला मच्छर आपके सरीर में खून नहीं चूश सकता उसे उसके साथियों की जरूरत पड़ती है तो आपके दिमाग में एक बात आई होगी कि आखिर कितने मच्छर एक समय में एक इंसान की बॉड़ी का खून चूश सकते हैं हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है अंजली शुकला स्वागत है आपका फैक्ट्स विद अंजली में अगर आप मारे चैनल पर नियू है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए तो चलिए शुरू करते हैं आपके दिमाग में एक बात आई होगी कि आखिर मच्छर हमारा खून क्यों पीते हैं हमारी बॉडि के बलड का उनके बॉडि में क्या योज है और ऐसे ही कई सवाल है जो हमारे दिमाग में उन नन्हे मच्छरों को देखकर उठते होगे आपको जानकर हो सकता है हैरानी हो कि मच्छर आपके खून के अलावा नेक्टर और पानी पीकर भी जिन्दा रह सकते हैं लेकिन अब सवाल ये उठता है कि अगर मच्छर सिर्फ आपके रक्त पर अपना भोजर निर्भन नहीं रखते हैं तो वो अपनी जान पर खेल कर और वो मीटिंग सिर्फ एक बार ही होती है और वो मच्छर उड़ जाते हैं और मादा मच्छर अपने बच्चों के साथ अकेली रह जाती है मादा मच्छर को अपने जीवन के यापन के लिए उसे प्रोटीन्स और विटामिन्स की जरूरत होती है जो उसे इंसान के रक्त से प्राप्त होता है इसलिए आपको सिर्फ मादा मच्छर ही काटती है जिससे वो हमारे खून से अपने अंडों के लिए प्रोटीन प्राप्त कर सके लेकिन एक गर्मी भरे दिन में यही खून मच्छरों के लिए एक थंडे पेपदार्थ का भी काम करता है मादा मच्छर दो से तीन दिन में आपका रक्त डाइजस्ट कर सकती है और उसके बाद वो किसी साफ पानी के अस्थान पर अपने अंडे देने चली जाती है और कई बार वो मादा मच्छर बच्चों को जर्म देते समय ही मर जाती है और आश्चरी की बात तो ये है कि मादा मच्छर को अपने जीवन में किवल एक बार ही मानोरक्त की आवशक्ता पड़ती है तिर्फ अपने अंडों को परियाप्त प्रोटीन देने के लिए Research की माने तो नर मच्छर, नेक्र और पानी पर ही जीवित रहते है उन्हें हमारा रक्त पीने की कोई आशक्ता नहीं है लेकिन इसका ये मतलम नहीं है कि वो हमारा रक्त पीते नहीं है Research से प्राप्ट हुआ है कि सूखे में रहने वाली मादा मच्छर बहुत जादा एग्रेसिव होती है और आपके रख्त को पीने वाले मच्छरों की तुलना में वे आपके बलड को और फ्रिक्वेंटली पी सकती है और अक्सर मादा मच्छर सुबा और शाम में ही अपने रख्त का पान करने के लिए निकलती है और दिन के समय शेल्टर तलासती है रिसर्च की माने तो सुखे में रहने वाले मच्छर अपनी प्यास बुझाने के साथ साथ ही आपके शरीर में बहुत सारी बिमारियों को भी जर्म देते हैं जैसे मलेरिया, जीका वायरिस, डेंगू, चिकन गुनिया और येलो फीवर जैसी खतरनाग रोक लेकर घूमते हैं सबसे अधिक खुखार और जानलेवा मच्छर सूखे और गर्म स्थानों पर ही पाय जाते हैं मच्छरों के काटने से फैलने मारी बिमारिया, प्रतिवर्ष, लगबग, साथ लाग, पच्चिस हजार लोगों की जान का कारण बनती हैं आपको सायदी आश्यर हो लेकिन ये छोटा सा दिखने वाला जीव आपके शरीर का पूरा खून चूज सकता है या आपने कभी सोचा है कि अगर नर्मच्छर भी आपके खून पर निर्भर रहने लगे तो आपका क्या होगा तो ऐसे समय में वो स्थिती दूर नहीं रहेगी कि मच्छरों के खून पीने मातर से ही आपकी मृत्यू हो जाएगी सुन्ने में ये थोड़ा अजीब लग सकता है लेकिन ये बिलकुल सच है एक सर्वे में कैलिफोर्निया यूनिवस्टी में इस बात को सच करने के लिए तीन नर्मच्छरों को उनकी अलग-अलग सेचुएशन के हिसाब से रखा गया नर्मच्छर के पहले समू को बोजन के लिए केवल चीनी दी गई वहीं दूसरे समू के मच्छरों को रक्त और चीनी का एक मिश्रन दिया गया और तीसरे समू के नर्मच्छरों को केवल रक्त प्रदान किया गया पहले समू के मच्छरों ने 28 दिन का लंबा समय का जीवन बिताया, दूसरे समू के मच्छरों ने 7 दिन तक अपना जीवन यापन किया, अब बात करते हैं तीसरे समू के मच्छरों की जो की सिर्फ 3 दिन तक ही जीवित रह पाए, इससे पता चलता है कि human body का blood नर मच्छरों की मृत्यू का कारण बन सकता है, लेकिन अब ये बात मच्छरों को थोड़ी पता है कि उनके blood पीने से उनकी जान जादा जा रही है, तो friends, hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, अगर आप मारे चैनल पर new है, मारे चैनल पर पहली बार आए हैं, तो चैनल को subscribe करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए, थैंक यू फूर वाचिक,